गुड मॉनिंग चिल्रेन आज क्लास 7 के लिए पाठ दो देखते हैं स्वरों के प्रकार तो सबसे पहले आईए जानते हैं स्वर क्या होते हैं तो 22 प्रकार की शुरुतियां अब शुरुती का मतलब होता है जो धोनिया हमारे कानों को साप साप सुनाई देती हैं वो शुरुती कालाती हैं तो आईए जानते हैं कि 22 प्रकार की शुरुतियां होती हैं जो हमारे विद्वानों ने बड़ी मुश्किल से बारीकियों से जान करके पहचाना इन 22 शुरुतियों में से मुखे 7 शुरुतियां चुली गई हैं वही स्वर कहलाएं अब ताकि जो आसानी से समझ सकें तो इसके लिए हमने यह शुरुति का डाइग्राम बना है आपको देखने के लिए कि यह लाइन पर आप देख सकते हैं कि यहां लाइन पर ऐसे शुरुत थापित किया इस प्रकार से 22 शुरुतियों से 7 शुरुतियां चुली गई जो कानों को प्रिया और अच्छी लगती थी वह स्वर कहलाएं अब आपको बताते हैं कि स्वर दो प्रकार के हो गए शुद्ध स्वर जैसे आमकी गाते हैं कि सारे गवम पधनीसा वह शुद्ध स आपने अस्थान पर जैसे हैं वैसे ही गाये बजाया जाते हैं और विक्रित स्वर दूसरा होता है दूसरा विक्रित स्वर का मतलब विक्रित का मतलब जो अपने अस्थान से आगे पीछे हिलता डूलता हो तो यह विक्रित स्वर दो प्रकार के हो गए पहला हुआ कुमल विक जो स्वर अपने अस्थान से आगे पीछे, हिलते डूलते रते हैं, उनमें जो स्वर पहले गाय बजा जाते हैं, वही कोमल स्वर कहलाते हैं, तो जैसे आप देख लिजिए, यह हर्मोनिम पर सारे गा, म, पध, नी, सा, यह सब शुद्ध स्वर हैं, लेकिन यह रे हैं, तो अ कोमल हो सकते हैं, रे, गो, धो, और नी, तो नी कोमल होगा, तो यह हो जाएगा, धो कोमल होगा, तो यह होगा, और गो कोमल होगा, रे कोमल होगा, इस तरह से चार सुर ही कोमल होते हैं, उसके बाद होता है कीवर विकृत, जो सुर अपने अस्थान से एक सुर बाद में गा कहीं चैप्टरैब येम्हं सब्सेड मिलें से प्रक्राइबा को उसलिए को देखाए कि Zachary कि देखालतर हों तुझ में सबस्केड़ सब्सक्राइब धिञ्मातं सब्सक्राइब और कॉमल स्वर और तीब्र स्वर न तीनों स्वरों में मुख्यत विक्रित होते हैं लेकिन कॉमल पहले बज़ता है तीब्र विकृत बाद में बज़ता है और सुद्धसवर अपने अस्थान पे रहते हैं ठीक है इस तरह से आप एक कोशिश करेंगे कोई अच्छी लगने वाली गीत जो तयार करेंगे और काउपी में लिखेंगे भी अपरेंट्स को सुनाएं मेंगे जो प कर दो अथरा साषी का डीक हा नत्नाएं में पारूफrics योड़ जीस क रगना को सुना अपने को तरहा है यो जर्लिया भी है इस कि अभी है डीक हुआ है योड़ encont व होाभ आप पने पो ठोलिचन, जो नाखरा है कृता है